Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाओगे। अगर इस तरीके से आपको ये टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक बहुत सिंपल सा तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर जा सकते हो। अगेन सर्च बॉक्स में Deepak Yadav Education टाइप करना है, आपको प्रोफाइल मिलेगा, सेवन थाउजेंड प्लस फॉलोवर्स हैं, वहाँ पर भी कनेक्ट कर कर आप लोग अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज की फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। ये बात करती है ट्रायल बाय मीडिया के बारे में। तो ये जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ना, ये वाकई में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जीएस पेपर टू के अंदर फंडामेंटल राइट्स का टॉपिक आता है, वहां से आप लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक को रिलेट कर पाओगे या फिर अपने सिलेबस से लिंक कर पाओगे। अच्छा, इस आर्टिकल को इंडियन एक्सप्रेस ने डिटेल से पब्लिश किया है और एक्सप्लेन सेक्शन पर इन्होंने डिटेल से बताया कंगारू कोर्ट के बारे में कि कंगारू कोर्ट क्या है, और थंबनेल में भी मैंने यहाँ पर कंगारू कोर्ट वर्ड का इस्तेमाल किया है, तो समझेंगे कंगारू कोर्ट क्या है। प्लस अब ये समझते हैं ये न्यूज़ में क्यों आया। न्यूज़ में इसलिए आया क्योंकि जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं एन वी रमन साहब, इन्होंने ये बोला कि करंट टाइम पर जो मीडिया है ना वो क्या कर रहा है, वो बेसिकली एजेंडा वाले जो डिबेट्स हैं वो चला रहा है। यानी कि मीडिया कुछ ऐसे डिबेट्स चला रहा है जो कि बहुत खतरनाक हैं, और साथ ही साथ में यहाँ पर इस चीज़ को कंगारू कोर्ट भी बोला गया है, ठीक है ना। तो कुछ ऐसे डिबेट्स हैं, प्लस यहाँ पे कंगारू कोर्ट चलाया जा रहा है किसके थ्रू, यहाँ पे मीडिया के थ्रू। और ये जो काम कर रही है मीडिया, ये हमारे डेमोक्रेसी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, बट ये डेमोक्रेसी की हेल्थ के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, जैसा कि मीडिया आज के टाइम पर करता हुआ नजर आ रहा है। नाउ अब कंगारू कोर्ट के बारे में थोड़ा डिटेल से एक्सप्लेन किया गया। देखो ये जो फ्रेज है ना कंगारू कोर्ट, इसका इस्तेमाल किया जाता है against a judicial system. Judicial system के अगेंस्ट में हम लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। और होता क्या है इसमें, कंगारू कोर्ट में जो जजमेंट निकल कर आ रहा है वो बेसिकली प्री डिटरमाइंड जजमेंट है। प्री डिटरमाइंड मतलब कि एडवांस में पता चल जा रहा है। समझो इसका मतलब क्या है, आपको यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता हूँ कुछ बैकग्राउंड से। सबसे पहली बात, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, मीडिया की बात कर रहे हैं। अब करंट टाइम पर मीडिया कौन से डिबेट चला रहा है, कुछ एजेंडा वाले डिबेट, मतलब कि एक ही पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर सबने घसीट दिया। ऐसे ही यहाँ पे टॉपिक आ जाते हैं, और जैसे कि रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ, ठीक है, फिर कोविड का यहाँ पे टॉपिक हुआ, तो कुछ ऐसे टॉपिक्स आए जिसको यहाँ पे पूरी की पूरी मीडिया मिलकर घसीट देती है, बुरी तरह से यहाँ पे टॉपिक कवर किया जाता है।
और वो टॉपिक इतना कवर हो जाता है ना कि उसमें से बहुत सारी फेक न्यूज़ निकल कर आती है, बहुत सारी अफवाहें निकल कर आती हैं, उल्टी सीधी न्यूज़ बता दी, मतलब हकीकत कुछ और है और दिखा कुछ और दिया, ठीक है ना। तो ये इस प्रकार से यहाँ पर कुछ एजेंडा चलाया जा रहा है मीडिया के थ्रू। और खासकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एक चीज़ और बोला है, ये जो एजेंडा चलाया जा रहा है ना, ये खासकर जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो सबसे ज़्यादा कर रहा है, यानी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है। बाकी जो प्रिंट वाला यानी कि जो न्यूज़पेपर वगैरह है वो तो काफ़ी ऑथेंटिक न्यूज़ दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो ये इलेक्ट्रॉनिक वाला मीडिया है वो अभी भी बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ फैलाता हुआ नजर आ रहा है, एक एजेंडा बेस्ड काम कर रहा है, एक ही पर्टिकुलर टॉपिक पर चीज़ें यहाँ पर खींची जाती हैं मीडिया के थ्रू। और होता क्या है, जब मीडिया इस प्रकार से चीज़ों को कवर करता है तो लोगों के अंदर, जैसे आप हो, मैं हूँ, या फिर अपने घर में यहाँ पे कोई भी न्यूज़ चैनल को देख रहा है, तो उस न्यूज़ चैनल को देखते देखते वही चीज़ें यहाँ पर उसके माइंड में सेट हो जाती हैं। जैसे सपोज अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं कंगारू कोर्ट का कॉन्सेप्ट कि मीडिया एक कंगारू कोर्ट चला रहा है। कंगारू कोर्ट मतलब जहाँ पे एडवांस में ही पता चल गया क्या होने वाला है। अब समझो इसको, मान लो एक केस है, ठीक है ना, अब यहाँ पे पर्सन ए है, अब जिसका मुद्दा यहाँ पर मान लो कोर्ट के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसके मुद्दे को जाना है, इसके मुद्दे की सुनवाई होनी है। अभी कोर्ट के अंदर सुनवाई होनी है, जजेस यहाँ पर इस पूरे केस को देखेंगे, फिर अपना यहाँ पे ऑर्डर देंगे, डिसीजन सुनाएंगे। लेकिन हुआ क्या, इससे पहले यहाँ पर मीडिया ने इसको कातिल घोषित कर दिया या कुछ घोषित कर दिया, या फिर मतलब कोई भी मुद्दा हो, हम लोग एग्जाम्पल के तौर पर समझ रहे हैं कि हाँ भाई इसकी न्यूज़ इतनी ज़्यादा कवर की गई, इतनी ज़्यादा कवर की गई, वो नेगेटिव भी हो सकती है, वो पॉजिटिव भी हो सकती है कि ये तो व्यक्ति सही था, या फिर यहाँ पर ये इस व्यक्ति को यहाँ पर फांसी होनी चाहिए। तो इस प्रकार यहाँ पर न्यूज़ इतनी फैला फैला दी जाती है कि लोगों के अंदर जो माइंड सेट है ना उनका, वो उसी प्रकार से सेट हो जाता है। लोगों का माइंडसेट उसी प्रकार से सेट हो जाता है। और अगर सुप्रीम कोर्ट ने जो मीडिया ने दिखाया है उसके अगेंस्ट में कोई जजमेंट दे दिया, जजेस ने उसके अगेंस्ट में कोई जजमेंट दे दिया, तो लोग यहाँ पे नाराज़ हो जाते हैं। फिर लोग सोचते हैं यार ये तो सुप्रीम कोर्ट इसके अगेंस्ट में चला गया, ठीक है, तो क्योंकि मीडिया ने यहाँ पर दिमाग में इस प्रकार से कूड़ा करचा भर दिया है। मतलब मीडिया ने क्या किया, प्री डिटरमाइन यानी कि एडवांस में चीज़ों को बता दिया, एडवांस में यहाँ पर चीज़ों को बता दिया और वही चीज़ें लोगों के दिमाग में सेट हो गई, लेकिन यहाँ पे हकीकत कुछ भी हो सकती है। क्लियर हुआ? अब लोग यहाँ पे जब देखते हैं इतना सारा जो न्यूज़ चैनल है, आपके घर में भी देखते होंगे, ठीक है, कोविड के टाइम में तो बहुत न्यूज़ चैनल देखा होगा, कितनी सारी यहाँ पर बेकार की न्यूज़ भी चलती रहती हैं, तो वैसे ही माइंडसेट यहाँ पर लोगों का हो जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा ये कंगारू कोर्ट क्या है, जहाँ पे एक तरीके से प्री डिटरमाइन यानी कि एडवांस में चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही हैं, लेकिन हकीकत यहाँ पे कुछ और भी हो सकती है। और पता है सबसे बड़ी बात, इसका इम्पैक्ट जजेस के ऊपर पड़ रहा है। अब आप कहोगे जजेस के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, देखो इस चीज़ को यहाँ पर थोड़ा सा अच्छे से समझना, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इसका इम्पैक्ट यहाँ पे जजेस के ऊपर पड़ रहा है।
होता क्या है यहाँ पर, जजेस भी देख रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं, मीडिया के अंदर क्या-क्या कवर किया जा रहा है, और मीडिया जिस तेज़ी से उन चीज़ों को कवर कर रहा है, लोगों के माइंडसेट के ऊपर वही चीज़ें सेट हो रही हैं। और फिर जज के ऊपर भी इस चीज़ का प्रेशर पड़ता है, प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ता है कि यार अगर मैंने यहाँ पर इस हिसाब से काम नहीं किया जैसा यहाँ पर ऑलरेडी मार्केट के अंदर खबर फैल चुकी है, तो फिर मेरे खिलाफ ही यहाँ पर एक मुहिम चलने वाली है फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, ऐसा होता भी रहता है। तो यहाँ पर जजेस के ऊपर काफ़ी प्रेशर पड़ता है और फिर ऐसी मीडिया के प्रेशर के अंडर में आ जाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है जिसके बारे में यहाँ पे चर्चा की गई है। I hope आप लोगों ने यहाँ पर कंगारू कोर्ट को समझा और साथ ही साथ में आपने यहाँ पर ये समझा कि हाँ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया क्या कहना चाहते हैं कि मीडिया आज के टाइम पर किस प्रकार से एजेंडा वाली डिबेट चला रहा है जो कि हमारे डेमोक्रेसी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। और यहाँ पे वर्ड यूज़ किया गया है ट्रायल बाय मीडिया। तो ट्रायल बाय मीडिया का मतलब क्या है? तो ट्रायल बाय मीडिया बेसिकली एक फ्रेज है जो कि ट्वेंटियथ सेंचुरी के आसपास बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। ये फ्रेज का मतलब यहाँ पर क्या है कि भाई एक टेलीविज़न है या फिर एक न्यूज़पेपर है, वो एक पर्टिकुलर खबर को कवर कर रहा है, किसी के बारे में कवर कर रहा है, तो उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा पड़ता है। जिस व्यक्ति के बारे में चीज़ों को कवर किया जा रहा है उसकी रेपुटेशन के ऊपर पड़ता है। उस व्यक्ति के बारे में कोई इनोसेंस की खबर कवर कर जा सकती है या फिर उसको मुजरिम साबित किया जा सकता है, लेकिन कोर्ट से पहले, यानी कोर्ट के अंदर सुनवाई अभी नहीं हुई है, कोर्ट की सुनवाई से पहले यहाँ पर कर दिया, मीडिया ने ये सारी चीज़ें पहले ही कवर कर दी। तो बेसिकली ये आप कह सकते हो ट्रायल बाय मीडिया है। मीडिया यहाँ पर अपनी तरफ से पहले से ही अपना ट्रायल दे रहा है। अब पहले से यहाँ पर उसने किसी को मुजरिम घोषित कर दिया, पहले से किसी को एक्यूज कर दिया, पहले से किसी को निर्दोष साबित कर दिया। तो वो सारी चीज़ें मीडिया के अंदर चलती हुई नजर आती हैं। ये बेसिकली ट्रायल बाय मीडिया कहलाता है, जैसा भी हमने डिस्कस किया। क्लियर हुआ। अब हम इसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को देखते हैं। जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है ये संविधान के अंदर यहाँ पे आप देख पाओगे जो ये वर्ड मीडिया ट्रायल है ना, ये कहीं पर भी डायरेक्टली डिफाइन नहीं है। ध्यान रखना, मीडिया ट्रायल वर्ड हमारे संविधान में कहीं पर भी नहीं है, लेकिन मीडिया को इनडायरेक्ट बेसिस पर, डायरेक्टली तो नहीं है लेकिन इनडायरेक्ट बेसिस पर मीडिया को एक पावर मिलती है। कहाँ से मिलती है? वो मिलती है हमारे आर्टिकल 19 से। आर्टिकल 19 क्या है? तो यह है एक फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल राइट। तो आपका हो गए, कैसे बता दिया, तो ये तो आपको पता ही है, जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं वो 12 से लेकर 35 तक हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसी के अंदर ये आर्टिकल 19 आ रहा है, तो आर्टिकल 19 भी हमारे पास में एक फंडामेंटल राइट है। तो फंडामेंटल राइट जो आर्टिकल 19 है वो क्या बोलता है? जो हमारे संविधान का आर्टिकल 19 है वो यहाँ पर ये बोलता है कि सभी लोगों के पास में फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हर एक व्यक्ति के पास में। तो यहाँ पर मीडिया के पास में भी है खुलकर बोलना। तो बेसिकली इन आप कह सकते हो डायरेक्टली तो मीडिया ट्रायल कहीं पर भी कवर नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली आर्टिकल 19 के अंदर कवर हो जाता है फ्रीडम ऑफ स्पीच के मामले में, freedom of speech and expression के मामले में।
कि भाई खुल के बोलने का हक है। क्लियर हुआ? आगे आते हैं। अब देखो यहाँ पे बोला गया कि ये जो ट्रायल बाय मीडिया है, यानी मीडिया ने पहले से किसी चीज़ को खबर को कवर कर दिया, जैसे मैंने आपको बताया कोर्ट में जाने से पहले यहाँ पे सब कुछ कवर हो चुका है, पहले से यहाँ पे मीडिया ने उसको मुजरिम साबित कर दिया या फिर पहले से उसको निर्दोष साबित कर दिया, और वही चीज़ें लोगों के माइंडसेट पर बैठ गई हैं। तो इसका इंप्लीकेशन क्या होगा, इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा? सबसे पहली चीज़ यहाँ पर ये हमारे जुडिशियल फंक्शनिंग को बुरी तरह से अफेक्ट करेगा। मैंने जैसे बताया जजेस प्रेशर में आ जाएंगे, कंपेन चलाए जाएंगे जजेस के अगेंस्ट में। अगर जज यहाँ पे मीडिया के अगेंस्ट में चला गया तो मीडिया ने कोई खबर फैला दी कोई बात नहीं, अगर जज उसके अगेंस्ट में, क्योंकि लोगों के अंदर वही चीज़ सेट हो गई है कि हाँ भाई ऐसा ही होने वाला है, कुछ भी हो सकता है लेकिन कोर्ट के अंदर, तो बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो कि जज जो है वो पूरी तरह से प्रेशर में आ जाता है। क्लियर हो गया? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे जजेस के अगेंस्ट में फिर अगर कुछ होता है, कुछ खिलाफ गया तो जजेस के अगेंस्ट में सोशल मीडिया पर जो भी कैंपेन वगैरह चलाए जाएंगे, जैसे मैंने आपको बताया है अभी थोड़ी देर पहले। तो इसका इंप्लीकेशन पहला ये होता है। दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे होता क्या है, ये जो नए मीडिया के टूल्स आ चुके हैं ना, ये बेसिकली इतने उससे खबर को दिखाते हैं कि इंसान पता नहीं लगा सकता कि या, या फेक है या रियल है। तो रियल फेक यहाँ पर इस चीज़ के बीच में जो डिफरेंस करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ठीक है ना। तो आप लोग देख पाओगे इस प्रकार से चीज़ों को यहाँ पर दिखाया जा रहा है, वो मैंने आपको बताया, तो इसका इंपैक्ट ये भी पड़ता है। दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे जो ये मीडिया है, मीडिया इन चीज़ों को दिखाने में बिल्कुल सक्सेसफुल रही है। मीडिया ट्रायल्स अगर आप लोग देखोगे तो बहुत गलत तरीके से भी यूज़ किए गए हैं। अगर किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में चीज़ें कवर की जा रही हैं, अब मान लो वो अक्यूज़ नहीं है, मान लो यहाँ पर वो निर्दोष है, लेकिन उसको दोषी यहाँ पर मीडिया बता दी है पूरी तरह से, तो उससे क्या होगा, उसका करियर जो है पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो मीडिया यहाँ पर इस तरह से चीज़ों को डिनोट करती हुई नजर आ रही है, तो ये भी इसका एक इम्पैक्ट पड़ता है। क्लियर हुआ? और ये सारी चीज़ें हमारे डेमोक्रेसी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। और मीडिया भी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पिलर माना जाता है, लेकिन आप लोग देखोगे अगर इस प्रकार से काम किया जाएगा तो डेमोक्रेसी में एक अल्टीमेट लेवल पर जाने के बजाय हम लोग दो स्टेप पीछे आ जाएंगे, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है, क्योंकि लोगों के ऊपर बुरा असर पड़ेगा, हमारा सिस्टम बेकार हो रहा है, लोगों के अंदर जो पर्टिकुलर जो लोग हैं वो जो इस मीडिया को देख रहे हैं उनके अंदर थिंकिंग कैपेबिलिटी एक अलग तरीके से डेवलप हो रही है। फिर उसके बाद में यहाँ पर सीजीआई ने यह भी बोला कि देखो जो प्रिंट मीडिया है ना, उसके पास तो अभी भी काफ़ी अकाउंटेबिलिटी है, अभी भी काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें दिखा रहा है, लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसके पास ज़ीरो अकाउंटेबिलिटी है। यहाँ पे ये लोग मतलब क्या ही दिखा रहे हैं कुछ नहीं पता, ठीक है ना। ऑनलाइन आप देख पाओगे, टीवी न्यूज़ चैनल्स के अंदर देख पाओगे, इनफैक्ट यूट्यूब पर काफ़ी सारे जो न्यूज़ चैनल्स है वो देख पाओगे, मतलब कि न्यूज़ कुछ और होती है, लगा कुछ और दिया, इस प्रकार से चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो रही हैं। और इसकी वजह से हेटरेड और वायलेंस भी बढ़ता है। जो पेड न्यूज़ या फिर फेक न्यूज़ है, जो गलत न्यूज़ है ना, इससे यहाँ पर एक तरीके से लोगों का नज़रिया बदलेगा और इससे एक दूसरे में हेटरेड, वायलेंस, डिसहार्मनी, ये भी चीज़ें यहाँ पर लगातार इंक्रीज होती हुई जाती हैं। लोगों का ओपिनियन यहाँ पर चेंज हो जाता है, सही गलत की यहाँ पर फिर सोच नहीं रहेगी, वो उस हिसाब से चल रहे हैं जैसा मीडिया दिखा रहा है। अगर कोई फॉल्स रिप्रेजेंटेशन है तो वो गलत ही चीज़ यहाँ पे समझ लेते हैं। तो ये प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिल जाती है सोसाइटी में। फिर उसके बाद में राइट टू प्राइवेसी, यानी कि आप लोग देखोगे किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को इतनी बुरी तरह से कवर किया जाता है मीडिया के अंदर कि भाई उसके पास भी देखो राइट टू प्राइवेसी है ना, जो कि आर्टिकल 21 के अंदर बताया गया है। Article 21 right to privacy guarantee देता है, लेकिन यहाँ पर मीडिया जो है उसकी प्राइवेसी में पूरी तरह से घुस जाती है, अटैक करती है उसके ऊपर। तो ये भी यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स बताई गई हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आप लोग मेंस के लिए तैयार कर सकते हो। Now finally एक क्वेश्चन तो आपके दिमाग में भी आ रहा होगा कि मीडिया इतना कुछ कर रही है, सही बात है बिल्कुल, क्या मीडिया को रेगुलेट नहीं किया जा सकता, इसको रोका नहीं जा सकता? आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि रोका भी तो जा सकता है, लेकिन आप एक बात और सोचो, रोका जा सकता तो कब का रोक लिया होता। तो मतलब आप का मतलब आप सोचोगे कि सर आप ये कह रहे हो कि मीडिया को हम लोग रेगुलेट नहीं कर सकते। नहीं, ऐसा नहीं है, मीडिया को रेगुलेट किया जाएगा, लेकिन मीडिया को मीडिया खुद रेगुलेट करेगा। कहोगे ये क्या बात है? हाँ यही बात है, मीडिया को मीडिया खुद ही रेगुलेट करता है। अभी मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से एक्ट हैं, लेकिन जैसे आप सुप्रीम कोर्ट देखोगे तो सुप्रीम कोर्ट एक वाकई में सुप्रीम कोर्ट है, एक उच्च न्यायालय है। अब यहाँ का कोई मैटर होगा, यहाँ के जज का कोई मैटर होगा तो सुप्रीम कोर्ट ही देखेगा, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करने के लिए खुद सुप्रीम कोर्ट है, वैसे ही मीडिया को रेगुलेट करने के लिए खुद मीडिया है। तो ये जो बॉडी है जो मीडिया को रेगुलेट करती है वो कौन कौन सी है? Cable network act 1995, Prasar Bharati act 1990, ठीक है ना। ये सब कुछ रेगुलेट किया जाता है ministry of information and broadcasting and Prasar Bharati के थ्रू। तो आप लोग इमेजिन कर सकते हो कि जो मीडिया है वो खुद अपने आप को रेगुलेट कर रही है। अब पूरे मीडिया रेगुलेशन के लिए हमारे पास में चार पर्टिकुलर बॉडीज हैं। इन चारों बॉडीज को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो चार बॉडीज कौन कौन सी है मीडिया रेगुलेशन के लिए? Number one, press council of India. तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का काम है कि भाई जो फ्रीडम ऑफ द प्रेस है उसको मेंटेन करके रखना, ठीक है, न्यूज़पेपर न्यूज़ एजेंसी का स्टैंडर्ड मेंटेन करके रखना, उसको इंप्रूव करना। वैसे ही दूसरा यहाँ पर जो है वो है न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी। ये भी एक इंडस्ट्री बॉडी है जिसको न्यूज़ ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन ने बनाया है। तीसरी बॉडी है ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट्स काउंसिल। चौथी है न्यूज़ ब्रॉडकास्टर फेडरेशन। चारों की चारों यहाँ पर मतलब मीडिया की कैटेगरी के हैं और ये मीडिया खुद ही अपने आप को रेगुलेट करता हुआ नजर आता है। तो ये आप लोग देख पाओगे, ये सारी बातें यहाँ पे मेंशन की गई है कि मीडिया का रेगुलेशन कैसे किया जाता है। I hope आपको बहुत अच्छे से सिंपल से शब्दों में चीज़ें समझ में आ चुकी हैं कि एग्जैक्टली क्या स्टेटमेंट था और इसका क्या एनालिसिस निकल कर आया है। यहाँ से कुछ पॉइंट्स, लगभग पाँच से छः पॉइंट्स आप मेंस में यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। जैसे इन बॉडीज़ के, सिर्फ बॉडीज़ के ऊपर ऊपर के नाम लिख लेना। फिर उसके बाद में जैसे यहाँ पर ये पर्टिकुलर आर्टिकल है तो इसमें भी हेडिंग लिख सकते हो कि हाँ ट्रायल मीडिया क्या है, कंगारू कोर्ट के बारे में एक लाइन में चीज़ें लिख लेना, ठीक है ना। कंगारू कोर्ट के बारे में एक लाइन में बस खाली उसको खत्म कर देना और ट्रायल बाय मीडिया के बारे में एक लाइन में खत्म कर देना और फिर इसकी हेडिंग लिख सकते हो। तो मतलब ये जो पूरा का पूरा मैंने पंद्रह मिनट में आपको पढ़ाया है, ये आप पाँच लाइन में पूरा कर सकते हो। तो ऐसे ही नोट्स बनते हैं जो कि आपको लंबे समय तक याद रहेंगे। कभी दिक्कत होती है तो आप लोग वीडियो पर विजिट कर सकते हो, ठीक है ना। चलो आते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत डिटेल में डिस्कशन करूंगा, बहुत डिटेल में डिस्कशन करूंगा, पूरा का पूरा मेडिकल इंडस्ट्री आपको समझ में आ जाएगी आज। तो एक बिल है ड्राफ्ट मेडिकल डिवाइसेस बिल, बहुत ज़्यादा चर्चा में आया है। इनफैक्ट आप देख पाओगे पहला आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का है, दूसरा आर्टिकल भी इंडियन एक्सप्रेस का ही है। इस पर्टिकुलर आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू हेल्थ से रिलेट कर पाओगे। ये सिलेबस यहाँ पे इंडियन एक्सप्रेस ने खुद मेंशन कर दिया है, ठीक है ना। चलो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन क्या है, देखो ये है जो ड्राफ्ट मेडिकल डिवाइसेस बिल है ना, ये बेसिकली यहाँ पर लेकर आया गया। अब जो ये नया बिल है ये पुराने वाले को रिप्लेस करेगा, कैसे करेगा आओ समझते हैं। तो इशू क्या है, एक एक करके चीज़ों को सुनते हुए चलना। हमारी जो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री है इन्होंने रिलीज कर दिया है एक ड्राफ्ट, और वो किस चीज़ को लेकर है, drugs medical devices and cosmetics bill 2022। पहली चीज़ ये बिल है, एक्ट नहीं है, पास होगा उसके बाद जाके एक्ट बनेगा, ठीक है ना। तो अभी के लिए ये बिल है, तो इस बिल को लेकर आया जा रहा है। अब ये बिल है लेकर आ रहे हैं, लेकिन क्या होगा, जैसे ये बिल आ जाएगा हमारा पुराना वाला एक्ट रिप्लेस हो जाएगा। पुराना वाला एक्ट कौन सा है, वो है ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940। अब ऑब्वियसली बात है, कानून है तो एक्ट होगा ना, ये भी पहले बिल होगा, पास होकर एक्ट बना होगा। तो ये 1940 में ये सब कुछ हो गया था। अब क्या है, इसको रिप्लेस करके हमारे पास में ये नया एक्ट आ जाएगा, drugs medical devices and cosmetics bill. Clear हो गई, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे जो दवाइयाँ हैं ना, और प्लस जो मेडिकल डिवाइसेस हैं, यानी हमारे हॉस्पिटल्स के अंदर या डॉक्टर के पास में जो भी डिवाइसेस यूज़ किए जाते हैं, उसके लिए यहाँ पर ये चीज़ें लेकर आई गई हैं। तो इस बिल ने किस चीज़ के ऊपर फोकस दिया है, तो ये बिल फोकस करता है कि भाई इसने बोला कि हम लोग एक सेपरेट रेगुलेशन लेकर आ रहे हैं मेडिकल डिवाइसेस के लिए। जो मेडिकल डिवाइसेस का इस्तेमाल होता है हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर, डिवाइसेस का इस्तेमाल होता है, काफ़ी सारे डिवाइसेस हम लोग यूज़ करते हैं, उनके लिए रेगुलेशन लेकर आया जाएगा। अच्छा, तो मतलब किस चीज़ के लिए रेगुलेशन लेकर आया जाएगा, तो देखो यहाँ पे कुछ नए प्रोविजंस बनाए जाएंगे कि मान लो किसी के ऊपर क्लिनिकल ट्रायल कर रहे हैं, मतलब कोई चीज़ हमें आगे क्या करनी होती है, मान लो हम कोई दवाई लेकर आ रहे हैं, कोई इक्विपमेंट लेकर आ रहे हैं, कुछ भी लेकर आ रहे हैं, तो उसका पहले क्लिनिकल ट्रायल होता है, ठीक है ना। पहले उसका ट्रायल होगा, फिर उसके बाद में उसको पास किया जाएगा, टेस्टिंग होने के बाद में वो मार्केट में उतरता है। ऐसे थोड़ी ना कोई दवाई उतर जाती है। तो यहाँ पर बोला यह गया, इस बिल के अंदर ऐसा प्रोविजन आएगा कि मान लो कोई क्लिनिकल ट्रायल हो रहा है और उस ट्रायल के दौरान कोई यहाँ पर इंजरी वगैरह हो जाती है या डेथ हो जाती है किसी की, तो बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, इसके लिए फ़ाइन चार्ज किया जाएगा या फिर इसके लिए सज़ा भी हो सकती है। तो इसमें प्रोविजन होगा फ़ाइन का भी प्लस सज़ा का भी प्रोविजन होगा अगर कोई इंजरी होती है या फिर किसी की मृत्यु हो जाती है क्लिनिकल ट्रायल के दौरान, ठीक है ना। इस बात को समझना। अभी आगे हम लोग थोड़ा और डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर मेडिकल डिवाइसेस की हम लोग चर्चा कर रहे हैं।
क्या है मेडिकल डिवाइस? देखो, मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री जो है ना, एक ब्लेंड, एक मिक्सचर है किस चीज़ का, इंजीनियरिंग का और मेडिसिन का, ये दोनों चीज़ें हैं। इसके अंदर मशीन वगैरह भी बनाई जा रही है, मेडिसिन भी बनाई जा रही है, ये आपको पता है, ठीक है ना। काफ़ी सारी मशीन्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। मेडिकल डिवाइस जैसे कि सर्जिकल इक्विपमेंट हो गए सर्जरी करने के लिए, डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट हो गए, कार्डियक इमेजिंग, सीटी स्कैन वाले, एक्सरे की मशीन हो गई, ठीक है, एमआरआई की मशीन हो गई, अल्ट्रासाउंड इमेजिंग वाली मशीन हो गई, ठीक है, लाइफ सपोर्ट इक्विपमेंट, वेंटिलेटर, ये सारे इक्विपमेंट्स हैं। इन सारे इक्विपमेंट्स को बनाने के लिए ही यहाँ पर ये जो बिल है वो लेकर आया गया है, जिस बिल का नाम क्या है, इसका नाम है drugs medical devices and cosmetics bill 2022। अब इस बिल ने क्या-क्या बोला है एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज, इस बिल ने बोला कि हम कुछ प्रोविजंस लेकर आ रहे हैं क्लिनिकल ट्रायल और इन्वेस्टिगेशन के लिए। यानी कि मान लो क्लिनिकल ट्रायल हो रहा है, किसी चीज़ का ट्रायल हो रहा है, बाद में वो मार्केट में उतरेगा, और क्लिनिकल ट्रायल के दौरान जिसके ऊपर ये ट्रायल किया जा रहा है उसकी मृत्यु हो जाती है या उसको इंजरी हो जाती है, तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, अब इसकी वजह से यहाँ पर जो भी व्यक्ति कर रहा था उसके ऊपर फाइन या इम्प्रिजनमेंट हो सकता है, और जो भी व्यक्ति को नुकसान पहुंचा है जिसके ऊपर ट्रायल किया जा रहा था उसको कंपनसेशन दिया जाएगा। अगर मान लो उसकी मृत्यु हो गई है तो फिर मतलब उसका कोई भी यहाँ पर घर का होगा तो उस व्यक्ति को कंपनसेशन दिया जाएगा, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर यहाँ पे क्लिनिकल ट्रायल के दौरान यहाँ पे कोई ड्रग्स का ट्रायल हो रहा है, मेडिकल डिवाइसेस का ट्रायल हो रहा है, अगर यहाँ पे जिसके ऊपर ट्रायल किया जा रहा है उसकी मृत्यु यहाँ पे कुछ भी होता है तो फिर उसके घर वालों को कंपनसेशन दिया जाएगा, ये आपको यहीं पर ध्यान रखना है। अगर कोई व्यक्ति कंपनसेशन नहीं देता है, जो ट्रायल कर रहा था मान लो वो कंपनसेशन नहीं दे रहा है, तो क्या होगा, यहाँ पे इम्प्रिजनमेंट और फाइन का भी प्रोविजन होगा, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर क्या है कि जितना कंपनसेशन देना था उससे डबल वो व्यक्ति फाइन भरेगा और उसको सजा भी होगी अगर वो कंपनसेशन नहीं देगा तो, ये बताया गया। Then उसके बाद मैं यहाँ पर और क्या मेंशन किया, प्रोहिबिशन ऑफ क्लिनिकल ट्रायल। इसके अंदर यहाँ पे प्रोहिबिट किया जाएगा क्लिनिकल ट्रायल और क्लिनिकल इन्वेस्टिगेशन को। यानी कि देखो आप ट्रायल वगैरह तो कर सकते हो, लेकिन आपको एक परमिशन लेनी होगी सेंट्रल लाइसेंसिंग अथॉरिटी से, और सेंट्रल लाइसेंसिंग अथॉरिटी जब तक आपको ट्रायल का परमिशन नहीं देगी आप ट्रायल नहीं कर सकते। तो इस चीज़ के ऊपर भी रोक लगाई गई है, प्रोहिबिट किया गया है क्लिनिकल ट्रायल को। समझ में आ गया? अगर करना है किसी चीज़ का ट्रायल करना है, इन्वेस्टिगेशन करना है ड्रग्स या मेडिकल डिवाइसेस का, तो पहले जाकर सेंट्रल लाइसेंसिंग अथॉरिटी से आप एक परमिशन लेकर आओ। क्लियर हो गया? आगे आते हैं। फिर उसके बाद में और क्या बताया, इस बिल के अंदर बोला गया कि एक बोर्ड बनाया जाएगा, medical devices technical advisory board. ये जो पूरा बोर्ड होगा, इस बोर्ड के अंदर काफ़ी सारे लोग होंगे, बहुत सारे एक्सपर्ट्स होंगे, ठीक है ना, हेल्थ मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स होंगे। हेल्थ मिनिस्ट्री के बाद में इस बोर्ड के अंदर department of atomic energy, department of science and tech हो गया, ministry of electronics information technology, ये सारे लोग होंगे। ये सारे नाम मैंने आपको दिखा दिए हैं। आगे आते हैं। अब देखो यहाँ पर ये तो बात हो गई पूरे के पूरे बिल की, तो आपको बिल तो अच्छा है, लेकिन बिल के अंदर कुछ इश्यूज भी हैं। अब इश्यूज क्या क्या हैं, सबसे पहली चीज़ ये जो ड्राफ्ट है ना, इसके अंदर एक इशू आ रहा है ई फार्मेसी का। आज के टाइम पर आपको पता है ऑनलाइन का ज़माना इतना ज़्यादा बढ़ चुका है, लोग ऑनलाइन जो है यहाँ पे मेडिसिन परचेज कर रहे हैं, ऑनलाइन सारा काम चल रहा है। क्या ध्यान सुनना, आज के टाइम पर ऑनलाइन सारी चीज़ें यहाँ पर कंडक्ट करवाई जा रही हैं। तो ऑनलाइन के अंदर ई फार्मेसी की खुल चुकी है, आप ऑर्डर करें तो दवाई घर पर आ जाती है।
तो यही एक दिक्कत है कि ये जो बिल है नया वाला, इस बिल ने ई फार्मेसी के बारे में कोई ज़्यादा बातचीत नहीं करी है। तो ई फार्मेसी को रेगुलेट यहाँ पर नहीं किया जा रहा है, यही यहाँ पर इसका एक इशू बन जाता है। क्लियर हुआ? चलो आगे आते हैं। अब देखो यहाँ पे और क्या बताया जा रहा है। यहाँ पे बोला ये गया कि देखो करंट टाइम पर आप देखोगे बहुत सारी ऑनलाइन फार्मेसीज हैं जो कि यहाँ पे कानून से बिल्कुल हटकर काम चल चल रहा है, ठीक है ना। बहुत सारे लोगों के पास में मतलब लाइसेंस है या फिर कुछ भी है, लेकिन यहाँ पे आप कह सकते हो ये लोग कुछ मेडिसिन वगैरह बेच रहे हैं, मेडिसिन को डिलीवर कर रहे हैं बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के, बहुत सारी जो लॉज है उनका उल्लंघन कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इनके लिए कोई भी अलग से लॉ नहीं है। तो ऑनलाइन फार्मेसीज के लिए भी यहाँ पे इसको रेगुलेट करने के लिए भी कुछ करना चाहिए था इस बिल के अंदर, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो ये बेसिकली एक पर्टिकुलर इशू हो गया, ठीक है ना। तो मेडिकल डिवाइसेस को लेकर ये काम किया जा रहा है, मेडिकल ड्रग्स को लेकर, क्लिनिकल ट्रायल को लेकर क्या इन्फॉर्मेशन है वो सब कुछ मैंने आपके साथ में डिस्कस कर ली है। अब एक इंपॉर्टेंट डेटा आता है, वो यह है कि करंट टाइम पर जो मेडिकल डिवाइस की इंडस्ट्री है भारत की, इसका स्टेटस क्या है इसको समझते हैं कि मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री भारत के अंदर कहाँ पर स्टैंड करती है, हम लोग कितने डिवाइस को प्रोड्यूस करते हैं। तो करंट जो मार्केट साइज है ना मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री का, वो लगभग 11 बिलियन डॉलर्स के आसपास का है। और ध्यान रखना एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन बन सकता है, इस मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री को हम लोग सनराइज सेक्टर के नाम से जानते हैं। क्या? सनराइज सेक्टर के नाम से। ये जो मेडिकल डिवाइसेस है हमारे इंडस्ट्री के अंदर में, इंडिया के अंदर में जो ये मेडिकल डिवाइसेस इंडस्ट्री देखने को मिल रही है, ये एक अच्छी खासी इंडस्ट्री है, लेकिन यहाँ पे दिक्कत बहुत बड़ी है। दिक्कत क्या है कि हमारी ग्रोथ ज़्यादा तेजी से नहीं बढ़ रही है। हमने 2025 तक का टारगेट रखा है कि हम लोग 50 बिलियन डॉलर तक का ये मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री का मार्केट बना देंगे, इतनी ग्रोथ करेंगे। इसी वजह से यहाँ पे 100% एफडीआई को भी अलाउ कर दिया, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को कर दिया अलाउ कि बाहर से कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता तो आओ इन्वेस्टमेंट करो हमारे मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री के अंदर। तो हम लोग इतना सब कुछ कर रहे हैं, पता है दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि करंट टाइम पर हम लोग बहुत सारा जो मेडिकल डिवाइस है उसको इंपोर्ट करते हैं, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है अलग अलग देशों के ऊपर, बहुत सारी चीज़ें हम लोग इंपोर्ट करते हैं। तो यही काम करना है कि हम अपने कंट्री के अंदर इस मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री को बहुत अच्छे से एस्टेब्लिश कर सकें कि हमें किसी दूसरे कंट्री की ज़रूरत ना पड़े, अपने देश में हम लोग यहाँ पे इन सारे डिवाइसेस को बना सकें। और इसके लिए सरकार बहुत सारे इनिशिएटिव्स भी चला रही है, जैसे कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। अब पीएलआई के बारे में सभी को पता है। पीएलआई का मतलब क्या है कि भाई आप कोई सामान बना रहे हो, सरकार इसके बदले में आपको यहाँ पे कुछ इंसेंटिव्स वगैरह प्रोवाइड करवा रही है क्योंकि आपका प्रोडक्शन वो बढ़वाना चाहती है। तो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम चलाई गई है domestic manufacturing of medical devices के लिए, जहाँ पे हम लोग डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए पूरा का पूरा फोकस कर रहे हैं, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में मेडिकल डिवाइस के लिए मेडिकल डिवाइस पार्क का प्रमोशन किया गया है, ठीक है ना। जो मेडिकल डिवाइस पार्क है इसमें क्या होगा, इसका उद्देश्य यह है कि हम लोग मेडिकल डिवाइस का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत कर सकें, इस इकोसिस्टम को ज़्यादा डेवलप करें, हमारा जो डोमेस्टिक मार्केट है वो पूरी तरह से खड़ा हो जाए और डोमेस्टिक मार्केट के अंदर हम लोग मेडिकल डिवाइसेस को बनाने लगें।
इससे क्या होगा, देखो अभी मैंने जैसे बोला कि अभी हम लोग बहुत सारे डिवाइसेस को इंपोर्ट करते हैं, तो जब हम अपने कंट्री के अंदर बनाने लगेंगे तो इससे यहाँ पर एक तो होगा हमारी कंट्री में वो सामान खुद आएगा, है ना, खुद बनेगा, बनेगा तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा क्योंकि बनाने वाले लोग भी चाहिए। दूसरा यहाँ पर जो कॉस्ट है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी क्योंकि इंपोर्ट करने में थोड़ा महंगा पड़ जा रहा है, तो कॉस्ट वगैरह भी कम हो जाएगी। बहुत सारे फायदे यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हमें बताई गई हैं। तो इस बिल को लाने की एट the last question ये आता है कि जो बिल है इसको लाने की आवश्यकता क्या पड़ गई, इसकी ज़रूरत क्या थी। तो यहाँ पे जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, अच्छा ये मैंने इतनी देर से बोल दिया कि हाँ इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, लेकिन अब जब हम लोग आंसर लिखते हैं ना तो उसमें अगर स्टैटिक डेटा डाल दे तो मज़ा आ जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इंपोर्ट कितना करते हैं, तो ऑलमोस्ट 80%, ऑलमोस्ट 80% जो मेडिकल डिवाइसेस हैं हमारे देश के अंदर जो भी बिक रहे हैं वो इम्पोर्टेड हैं, वो हम लोगों ने बाहर से मंगाए हुए हैं। तो इसी वजह से इस बिल की भी ज़रूरत है। इसका एम यह है कि इंडिया का जो डिपेंडेंस है दूसरे देशों के ऊपर वो 80% से कम करके 30% कर देंगे, और आने वाले 10 साल में हम लोग एक one of the top global manufacturing hub के अंदर आएंगे जो कि सबसे ज़्यादा मेडिकल डिवाइसेस को प्रोड्यूस करेगा। जैसे डिफेंस इंडस्ट्री में कर रहे हैं ना हम लोग कि दूसरे कंट्रीज से हम लोगों ने प्रोडक्ट परचेज करना बंद कर दिया है और अभी के टाइम पर हम लोग खुद उसको डेवलप कर रहे हैं और बेच भी रहे हैं। फिलीपींस को हमने बेचा और भी बहुत सारे कंट्रीज को बेचना स्टार्ट कर दिया है। वैसे ही हम लोग मेडिकल डिवाइस इंडस्ट्री के अंदर भी करना चाहते हैं, ठीक है ना। ये हो गई बात पूरे की पूरे आर्टिकल की। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्या है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्लैग कोड ऑफ इंडिया लगातार चर्चा में है। पिछले तीन सॉरी पिछले कह रहा हूँ तीन साल बोलने जा रहा था, पिछले तीन महीनों में ये जो आर्टिकल लगभग चार पांच बार कवर हो चुका है और आने वाले टाइम पे मतलब पंद्रह से बीस दिन में फिर से इसके बारे में बहुत चर्चा होगी, लगभग चार से पांच बार। तो very very important topic flag code of India, आओ डिस्कस करेंगे। अगेन इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। तो आप देख पा रहे होंगे जो न्यूज़ है ना सारी की सारी, ये द हिंदू की नहीं है, ये ज़्यादातर इंडियन एक्सप्रेस की आ रही हैं और हम लोग द हिंदू रेगुलर बेसिस पर कवर कर रहे हैं, ऐसे आर्टिकल आ ही नहीं रहे हैं। यही दिक्कत है कि बाकी ये आप खुद देख पा रहे होंगे जो न्यूज़ है इसका इंपॉर्टेंस कितना है। तो बाकी जो न्यूज़ है इसी वजह से ये जो सारे सोर्सेस हैं ना वो बाकी जो द हिंदू के अलावा सोर्सेस बचते हैं वो मैं यहाँ पे कवर कर देता हूँ। हालांकि कुछ और भी चीज़ें बच जाती हैं वो मैं द हिंदू के अंदर अलग से एडिटोरियल सेक्शन पे कवर कर देता हूँ, ठीक है ना। तो ध्यान रखना इस बात का। दोनों वीडियो को अच्छे से फॉलो कर रहे हो, रात में इसको बस खाली सुन के सो जाओ तो भी बहुत हेल्प करेगा, पीडीएफ आपको मिल ही जाता है। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले यार वीडियो पे जो लाइक का बटन है मेक श्योर करना उसको दबा दो, एक सपोर्ट मिलता है, जो हमारा टारगेट है टू के प्लस लाइक का उसको आपको अचीव करवाना है। तो इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर थ्री से सॉरी जीएस पेपर वन से रिलेट कर पाओगे, ठीक है ना। हम लोग यहाँ पे बात करेंगे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, तो जीएस पेपर वन और टू दोनों में यहाँ पर यह आर्टिकल हेल्प करेगा। इशू क्या समझते हैं, तो मतलब मुद्दा क्या है, ये आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आखिरकार पब्लिश कैसे हो गया, ये क्यों चर्चा में आ गया फ्लैग कोड ऑफ इंडिया। तो ये इसलिए आ गया क्योंकि सरकार ने रिसेंटली एक अनाउंसमेंट किया है। अनाउंसमेंट ये क्या है कि अब हम लोग अपने नेशनल फ्लैग को यानी अपने तिरंगे को हम लोग फहरा सकते हैं रात में भी। अभी तक हम लोग अपने तिरंगे को सिर्फ सुबह यानी कि जब उजाला रहता तभी फहराते हैं, रात में नहीं फहराया जाता। लेकिन अब अनाउंसमेंट कर दिया है national flag can now remain hoisted through the night. तो रात में भी अब फहराया जा सकता है अगर वो किसी ओपन जगह में है तो, ठीक है ना। तो इसको होइस्ट किया जाएगा, फहराया जाएगा, ये आप लोग को ध्यान रखना है। इससे पहले जो ट्राई कलर है इसको यहाँ पे सनराइज और सनसेट यानी कि मैंने आपको बताया उजाले के बीच में यहाँ पर फहराया जाता था, बट अब रात में भी फहराया जा सकता है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। इसके अलावा मैंने आपसे ये भी बोला था पिछले चार महीनों में, तीन महीनों में फ्लैग कोड ऑफ इंडिया काफ़ी चर्चा में आया। क्यों? क्योंकि रिसेंटली आपको पता होगा सरकार ने यहाँ पे अलाउ कर दिया था कि जो हमारे फ्लैग्स होंगे, जो नेशनल फ्लैग्स होंगे वो पॉलिस्टर वाले फ्लैग्स बनाए जाएंगे, उसको इंपोर्ट किया जाएगा। फिर एक और डेवलपमेंट ये हुआ है कि हमारी सरकार ने रिसेंटली हर घर तिरंगा कैंपेन लॉन्च किया है। तो आप देखोगे ये सारी न्यूज़ आपस में इंटरलिंक है। ये ऊपर वाली जो लाइन है ये तो नई न्यूज़ हो गई, ठीक है, ये तो नया इंपॉर्टेंट इशू हो गया। बाकी यहाँ पर जो नीचे के दो दिख रहे हैं ये पुराने इशूज़ हैं। तो यानी कि ये तीनों के तीनों मैंने आपको बताया पिछले तीन से चार महीने में चर्चा में थे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको आप लोग लिंक कर पाओगे। तो यहाँ पे अब क्या है, flag code of India, sorry flag को हम लोग रात में फहरा सकते हैं, तो इसके लिए कुछ कानून के अंदर बदलाव करे गए हैं, ठीक है ना। फ्लैग कोड ऑफ इंडिया के अंदर यहाँ पर कुछ चेंजेस करे गए हैं, तो इसी वजह से फ्लैग कोड ऑफ इंडिया चर्चा में है, ठीक है ना। अब फ्लैग कोड ऑफ इंडिया यानी कि हमारे फ्लैग को लेकर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो कि बात करता है कि हमें फ्लैग का कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है ना। तो फ्लैग कोड ऑफ इंडिया क्या करता है, ये बेसिकली यहाँ पे अलाउ करता है, ये बताता है कि हमारा ट्राई कलर का कैसे डिस्प्ले होगा, कैसे यूज किया जाएगा, करेक्टली कैसे डिस्प्ले किया जाएगा। अगर कोई भी यहाँ पे गलत डिस्प्ले करता है फ्लैग को या गलत तरीके से बिहेव करता है फ्लैग के साथ में, तो उसके लिए भी सजा है, ठीक है ना। तो फ्लैग कोड ऑफ इंडिया के अंदर तीन पार्ट्स को बांटा गया, यानी कि आप झंडे का कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल करोगे, ठीक है। तो general description of the tri colour होगा, प्लस यहाँ पे इस रूल के अंदर एक जनरल डिस्क्रिप्शन है, मतलब रूल्स एंड रेगुलेशन के अंदर तीन हिस्सों में इसको बांटा गया है। एक तरफ हमारे तिरंगे के डिस्क्रिप्शन के अंदर सारी चीज़ें बताई गई हैं, दूसरा यहाँ पर तिरंगा को लेकर कुछ रूल्स बताए गए हैं कि भाई जो पब्लिक और प्राइवेट बॉडीज़ हैं या फिर educational बॉडीज़ हैं वहाँ पे कैसे डिस्प्ले किया जाएगा, फ्लैग को कैसे दिखाया जाएगा। फिर तीसरा यहाँ पर एक पार्ट आता है जहाँ पे अगेन कुछ रूल्स दिए गए हैं, और ये रूल्स यहाँ पे बात करता है कि जो आपका फ्लैग है वो गवर्नमेंट और गवर्नमेंट बॉडीज़ के अंदर कैसे डिस्प्ले किया जाएगा, इसके लिए क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है, मतलब public private bodies, government bodies plus यहाँ पर अलग से डिस्क्रिप्शन, ये तीन चीज़ें यहाँ पर इन लॉज के अंदर कवर होती हैं, ठीक है ना। कि private bodies, public bodies, educational institution में कैसे किस तरीके से फ्लैग को डिस्प्ले किया जाएगा उसको लेकर रूल्स एंड रेगुलेशन बताए गए हैं। क्या क्या बताया गया कि भाई फ्लैग का पहली बात तो आप लोग कमर्शियल पर्पज से यूज नहीं करोगे। दूसरा यहाँ पे बोला गया कि जो ये फ्लैग है should be used as a should not be used as a festoon, यानी कि जो झालर वगैरह होती है वैसे आपको फ्लैग का इस्तेमाल नहीं करना है, डेकोरेशन के लिए यहाँ पे फ्लैग का इस्तेमाल नहीं करना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसी को देखते हुए हर घर तिरंगा कैंपेन भी आ रहा है। तो हर घर तिरंगा जो कैंपेन है, आपकी बार हम लोग अपने आज़ादी की सेवेंटी फिफ्थ ईयर एनिवर्सरी को हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, और यहाँ पर इसी चक्कर में हर घर तिरंगा कैंपेन का मकसद यह है कि जितने भी घर हैं सभी लोग अपने घरों में तिरंगा को फहराएं, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ये बात हो गई, हमने करंट इशू के बारे में पढ़ लिया।
अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन या स्टैटिक डेटा के ऊपर लेकर चलता हूँ। इंडिया के नेशनल फ्लैग के बारे में चर्चा करेंगे, भारत का नेशनल फ्लैग कैसे कैसे बना, इसका इतिहास क्या है। सबसे पहले जब आप लोग हिस्ट्री देखोगे तो 1906 की बात है। 1906 में सबसे पहला नेशनल फ्लैग आपको देखने को मिलता था। यहाँ पे जो सबसे पहला नेशनल फ्लैग था ना वो 1906 में आया कुछ इस प्रकार से। ऊपर ग्रीन कलर था, बीच में येलो है, फिर नीचे रेड है, ठीक है। ये अनऑफिशियल फ्लैग हुआ करता था इंडिया का 1906 में। रेड येलो ग्रीन की स्ट्रिप्स यहाँ पे हुआ करती थी, ठीक है ना। इसको सबसे पहली बार फहराया गया था 7 अगस्त 1906 में। कहाँ पर? Parsi Bagan square near lower circular road Calcutta की बात की जा रही है, जो कि आज के टाइम पर कोलकाता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आगे आते हैं फिर 1906 के बाद 1921 में, वैसे यहाँ पर कुछ और भी 1907, 1917, 1921 के अंदर आप देख पाओगे ये भी हमारे अनऑफिशियल अडॉप्टेड फ्लैग था। फिर 1931 के अंदर इस फ्लैग को हमने अडॉप्ट किया था, बीच में चरखा बना हुआ है। फिर उसका 1947 में ये ऐसा प्रेजेंट टाइम पे जो हमारे पास फ्लैग है वो ऐसा आपको देखने को मिल जाता है। तो 1921 की अगर हम लोग बात करें तो होता क्या है, 1921 में जो फ्रीडम फाइटर है पिंगाली वेंकैया साहब, ध्यान रखना इनका नाम पिंगाली वेंकैया साहब, क्योंकि जो करंट टाइम पे आप लोग ये फ्लैग देखते हो ना, इसको डिजाइन करने वाले भी यहाँ पर यही एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है पिंगाली वेंकैया। तो ये गांधी जी से मिलते हैं और एक डिज़ाइन देते हैं फ्लैग का, और फिर उसके बाद में यहाँ पर इस डिज़ाइन को आगे अप्रूव किया जाता है। पहले जो डिज़ाइन होता है उसमें दो रेड कलर की लाइन होती है और ग्रीन कलर का बैंड होता है, ठीक है ना, जो पहले स्टार्टिंग में ये मतलब फ्लैग आता है। फिर 1931 के अंदर क्या होता है, कुछ और चेंजेस करे जाते हैं। 1947 में फाइनली यहाँ पर तैयार किया जाता है इंडियन नेशनल फ्लैग। तो इंडिया का जो ये फ्लैग है इसको हम लोगों ने कब अडॉप्ट किया है, ध्यान रखना ऑफिशियली कब अडॉप्ट किया है। तो इंडिया के फ्लैग को अडॉप्ट किया गया है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब यहाँ पर चल रही थी, लगभग ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 1947 की बात की जा रही है। तो यहाँ पर इस मीटिंग, इस असेंबली में मीटिंग चल रही थी, उस मीटिंग के दौरान हमने अपने इंडियन फ्लैग को अडॉप्ट किया था। क्लियर हो गया। बाकी इस ट्राई कलर को गवर्न करने के लिए क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है, तो सबसे पहला रूल आता है the emblem and names prevention of improper use act 1950, ठीक है ना। अब यहाँ पर ये जो emblem and names prevention of improper use act 1950 है, ये बेसिकली बात करता है कि हमारा नेशनल फ्लैग हो गया, तो अगर यहाँ पर या फिर हमारा एम्बलम हो गया, कुछ भी चीज़ें हो गई, इसके डिसरिस्पेक्ट की जाती है तो उस व्यक्ति के खिलाफ में यहाँ पर स्टेप उठाए जाएंगे, उसके खिलाफ यहाँ पे सजा दी जाएगी। उसके साथ साथ नेशनल फ्लैग को लेकर एक और एक्ट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यह है the prevention of insult to national honour act 1971। इसके अंदर ये बोला गया, इस एक्ट के अंदर चाहे हमारा नेशनल फ्लैग हो गया, हमारा संविधान हो गया, हमारा नेशनल एंथम हो गया या इंडिया का मैप हो गया, अगर कोई इसकी डिसरिस्पेक्ट करता है, इन चीज़ों की इंसल्ट करता है, तो उस व्यक्ति को यहाँ पे सज़ा होगी। वो बेसिकली एक क्राइम है, ठीक है ना, ये भी आपको ध्यान रखना है।
आगे आते हैं, हमारे संविधान के अंदर कहीं पर नेशनल फ्लैग के बारे में चर्चा की गई है क्या? क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखना। बिल्कुल, हमारे संविधान में पार्ट फोर ए के अंदर, पार्ट फोर ए के अंदर जिसके अंदर एक आर्टिकल है, आर्टिकल 51 ए, ठीक है ना। तो आर्टिकल 51 ए जो है ये बेसिकली 11 फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में बात करता है। तो इन फंडामेंटल ड्यूटीज में article 51 A sub clause A ये बात करता है कि देखो हर एक सिटीजन की ड्यूटी है इंडिया के अंदर में, वो ड्यूटी क्या है कि वो अपने नेशनल फ्लैग की रिस्पेक्ट करे, अपने नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट करे। तो ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है खुद। तो संविधान के अंदर हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज में national flag, constitution, national anthem की रिस्पेक्ट करने के बारे में ऑलरेडी बोला गया है। क्लियर हो गया? तो ये कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेटा आपको देखने को मिलेगा ना। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर। अब एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ यह है कि इसको हमने थोड़ा सा पीछे छोड़ दिया था, सोचा पहले कुछ नया कवर कर लेते हैं। चलो अब आपको पता होगा दो दिन पहले इस आर्टिकल के बारे में काफ़ी चर्चा की जा रही थी, नई रामसर साइट्स आ चुकी हैं। टोटल कितनी रामसर साइट्स आ गई हैं? तो यहाँ पे कुछ नई रामसर साइट्स को 5 रामसर साइट्स नई आ चुकी हैं, एड अप हो चुकी हैं, ठीक है ना। अब आप कहोगे सर आपने द हिंदू के अंदर पढ़ाया था। हाँ मुझे ही पढ़ाया, पता है कि द हिंदू के अंदर पढ़ाया था, लेकिन जो मैंने द हिंदू के अंदर पढ़ाया था ना उसका डेटा और इंडियन एक्सप्रेस का डेटा देखना बहुत लंबा चौड़ा डिफरेंस है यार। इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर के अंदर बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छा डेटा दिया गया है रामसर साइट्स को लेकर। वो क्या डेटा क्या है वो भी डिस्कस करेंगे। तो मतलब अगेन ये भी आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का आज का जो ये एनालिसिस है ये डेली करंट अफेयर ना होकर आज का इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर एनालिसिस हो गया ये। तो हुआ क्या है, 5 नए इंडियन वेटलैंड्स को रामसर रिकग्निशन मिल चुका है और अब यहाँ पे भारत के अंदर काफ़ी सारे रामसर साइट्स हो चुके हैं। तो इशू क्या है आओ देखते हैं, एक नई सी चीज़ ऐड करते हैं। हाँ, तो इंडिया ने 5 नए रामसर साइट्स को ऐड किया, भारत में टोटल 54 चौपन रामसर साइट्स हो चुके हैं, ध्यान रखना। और वो 5 रामसर साइट्स कौन कौन सी हैं? तो एक है पिचवरम मैंग्रोव, सखिया सागर, पलकरनई मार्श, पला वेटलैंड और यहाँ पे आती है करिकिली बर्ड सेंचुरी। तो ये 5 इंपॉर्टेंट रामसर साइट्स बन चुकी हैं, रामसर साइट्स का रिकग्निशन मिल चुका है। तो भारत के अंदर टोटल 54 रामसर साइट्स हैं, इस चीज़ को रट लेना, वन डे एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पूछा जाएगा, जा सकता है नहीं जाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज़, एक क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि भारत के अंदर टोटल कितने टाइगर रिजर्व है, नीचे comment सेक्शन में बताना जरूर से। चलो अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो नई रामसर साइट्स हैं, 5 रामसर साइट्स, वो कौन कौन से कहाँ कहाँ पर स्थित है। देखो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करके एक चीज़ मांग रहा हूँ, वो यह है कि जितनी रामसर साइट है ना इनकी लोकेशन जरूर ध्यान रखना कहाँ पर एग्जैक्टली स्थित है, क्योंकि यूपीएससी ने जितने भी sanctuary, wild life sanctuary, national park, biosphere reserve, जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं सब के सब पूछे हैं उनके लोकेशन के बेस पर कि वो कहाँ पर स्थित है।
तो पहला करिकली बर्ड सेंचुरी ये तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारे जानवर पाए जाते हैं, egret, grey heron, open bill, ये सब कुछ यहाँ पे याद मत रखो, लेकिन याद ये जरूर रखना तमिलनाडु के अंदर है ये। दूसरा Pallikaranai marsh reserve forest Tamil Nadu के अंदर है। तीसरा पिचावरम मैंग्रोव अगेन तमिलनाडु के अंदर है। उसके बाद में नेक्स्ट जब आप लोग देखोगे तो इधर आता है साख्य सागर, ये मध्य प्रदेश में है, और पला वेटलैंड मिजोरम के अंदर है। तो तीन तमिलनाडु की हैं, चौथा मध्य प्रदेश में है और पांचवा मिजोरम में है। तो जो सखिया सागर है यानी मध्य प्रदेश के अंदर जो है, इसको यहाँ पे मनियर रिवर से क्रिएट किया गया है, ठीक है ना। अब ये सखिया सागर बेसिकली लोकेटेड है माधव नेशनल पार्क के पास में। उसके बाद जो ये पाला वेटलैंड है मिजोरम का, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन मिल सकता है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे एनिमल्स, बर्ड्स, रेप्टाइल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इसकी लोकेशन कौन सी है? तो इंडो बर्मा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट की लोकेशन देखने को मिलेगी, यानी कि म्यांमार के साथ में जो हमारा बॉर्डर है वहीं पास में आपको ये देखने को मिल जाता है। प्लस ये जो लेक है ना, कौन सी वाली पाला वेटलैंड जो मिजोरम के अंदर लेक है ना, ये एक मेजर कंपोनेंट मानी जाती है पालक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, ठीक है ना। तो इस सेंचुरी के अंदर एक इंपॉर्टेंट पार्ट भी है ये जो झील है उस सेंचुरी का। बस खाली इतनी सी बात है, बस खाली लोकेशन तो यार ध्यान रखना, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्या हुआ है, इन पांचों वेटलैंड्स को रामसर रिकग्निशन मिल चुका है। अब इनको रामसर साइट का डिक्लेरेशन मिल चुका है। क्वेश्चन यह है कि रामसर साइट आखिरकार होती क्या है? देखो रामसर साइट बेसिकली एक वेटलैंड होता है, वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस। अब आप कहोगे वेटलैंड क्या होता है? वेटलैंड एक एरिया जो कि पानी से कवर है, गीला है, वेटलैंड, ठीक है ना। एक एरिया, झील हो गया, नदी हो गई, जो भी चीज़ें वो वेटलैंड है जहाँ पे पानी है। तो रामसर साइट बेसिकली एक वेटलैंड है जिसको इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस मिल जाता है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर एक इंपॉर्टेंस दी जाती है, उसको एक वैल्यू मिलती है, दुनिया भर में लोग पहचानते हैं, ठीक है ना। अब ये जो इसको मतलब रामसर साइट ही क्यों बोला गया है? क्योंकि जो ये रामसर साइट का पूरा का पूरा मतलब ये जो कॉन्सेप्ट है ये कहाँ से आया है? ईरान के अंदर एक शहर है रामसर, ठीक है ना, वहीं पर एक कन्वेंशन हुआ था, वहीं पर एक तरीके से मीटिंग चली थी, वहीं पर ये सब लेकर आए थे कि भाई हाँ हम लोग अब रामसर साइट डिक्लेयर करा करेंगे, दुनिया भर से जो भी इंपॉर्टेंट वेटलैंड्स हैं उनको रामसर साइट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अच्छा, अब आप कहोगे चलो इसको रामसर साइट बना दिया, फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा इसको अब हाई प्रोटेक्शन मिलेगी, इसको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन दी जाने वाली है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। अभी यहाँ पे इंडिया के अंदर बहुत से रामसर साइट्स हैं, मैंने आपको बताया टोटल 54 हो चुके हैं। इसमें से सबसे बड़ा कौन सा है? तो सुंदरबन जो है वेस्ट बंगाल के अंदर, ये अभी तक का लार्जेस्ट रामसर साइट है। क्लियर हो गया। अब आपका एक और क्वेश्चन होगा, सर मतलब ये जो भी लेक हैं, जो भी चीज़ें हैं, जो भी वेटलैंड है, वो रामसर साइट बनती कैसे? कोई रूल्स एंड रेगुलेशन है क्या? हाँ, तो बिल्कुल नौ क्राइटेरिया हैं। अगर मतलब नौ तरीके हैं और इन नौ में से कोई एक भी तरीका अगर वेटलैंड के अंदर फुलफिल होता है तो बेसिकली वो यहाँ पे रामसर साइट बन सकता है। वो नौ तरीके कौन से हैं? जैसे क्राइटेरिया वन जो है, इसके अंदर बोला गया कि जो भी वेटलैंड है अगर उसको रामसर साइट बनना है तो उसमें यहाँ पर एक रेयर और यूनिक एग्जाम्पल होना चाहिए नेचुरल का, ठीक है ना, वो नेचुरली बना हुआ होना चाहिए। दूसरा क्राइटेरिया टू, अगर यहाँ पे मान लो ये चीज़ है उसके अंदर, ये नहीं है तो दूसरा हो सकता है, दूसरा नहीं, मतलब नौ में से कोई एक होना चाहिए, कोई एक है तो उसको रामसर साइट बनाया जा सकता है।
ठीक है ना। फिर उसके बाद में क्राइटेरिया टू के अंदर बोला गया कि वो रामसर साइट एक तरीके से उस पर वल्नरेबल, एंडेंजर्ड और क्रिटिकली एंडेंजर्ड जो स्पीशीज़ है वो रहनी चाहिए। वो वो एक तरीके से वेटलैंड जो है इन सारी स्पीशीज़ को, इन सारे जानवरों को सपोर्ट कर रहा होगा, ठीक है। क्राइटेरिया थ्री बोलता है कि यहाँ पे या फिर अगर यहाँ पे जो प्लांट की पॉपुलेशन या एनिमल की पॉपुलेशन उसको सपोर्ट कर रहा है कोई वेटलैंड, तो रामसर साइट बन सकता है। क्राइटेरिया फोर बोलता है अगेन यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स को एक सपोर्ट देता है क्रिटिकल स्टेज पर। ये भी यहाँ पे बात करता है कि मान लो कोई एक वेटलैंड है जो कि यहाँ पर बीस हज़ार से ज़्यादा वाटर बर्ड्स को सपोर्ट कर रहा है, तो यहाँ पर वो भी रामसर साइट बन सकता है। क्राइटेरिया सिक्स के अंदर बोला गया कि यहाँ पे जितने भी सब स्पीशीज़ हैं या स्पीशीज़ हैं वाटर बर्ड की, इसमें से यहाँ पर अगर मान लो कोई एक परसेंट भी यहाँ पर सपोर्ट कर रहा है वो वेटलैंड, वो एक तरीके से मान लो ये जगह है, ठीक है ना। अब ये जगह के अंदर काफ़ी सारी वाटर बर्ड्स हैं, तो इन वाटर बर्ड्स में मतलब टोटल पॉपुलेशन में अगर वन परसेंट वाटर बर्ड को भी यहाँ पे सपोर्ट कर रहा होगा वो झील, तो या फिर वो वेटलैंड, तो बेसिकली वो भी यहाँ पर रामसर साइट्स बन सकता है। तो ये अलग अलग क्राइटेरिया हैं। फिर उसके बाद क्राइटेरिया सातवां देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये भी बात करता है कि मान लो कोई एक ऐसी जगह है जहाँ पे उसके अंदर, उस झील के अंदर इंडिजीनियस फीस फिश हैं, ठीक है, मछलियाँ हैं, काफ़ी सारी मछलियों की आपको प्रजातियाँ देखने को मिल जाती है, अगर वो चीज़ें हैं तो वो भी यहाँ पर वेटलैंड और रामसर साइट डिक्लेयर किया जा सकता है। क्राइटेरिया आठ यहाँ पे देखने को मिलेगा। मान लो यहाँ पर कोई ऐसा वेटलैंड है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है फूड का, ठीक है ना, वहाँ से काफ़ी सारी फिश निकाली जा रही है, स्पॉनिंग की जा रही है, ठीक है, नर्सरी की जा रही है, बहुत सारी कुछ किया जा रहा है, तो यहाँ पे उसको भी रामसर साइट डिक्लेयर किया जा सकता है। ऐसे आपको क्राइटेरिया नाइन देखने को मिल जाएगा कि कोई रेगुलरली यहाँ पर मान लो कोई वेटलैंड है जो कि रेगुलरली सपोर्ट कर रहा है किसी एक प्रजाति के एक प्रतिशत एक प्रतिशत जनसंख्या को, तो वो भी यहाँ पर रामसर साइट डिक्लेयर हो सकता है। तो रामसर साइट बनने के लिए ये कोई नौ पॉइंट्स हैं। मैं आपको ये नहीं कहूँगा रट के चलना, बस बहुत थोड़ा सा ध्यान रखना, जो ये सिर्फ हाईलाइटेड पोर्शन है ना, बस इतना इतना ज़रूर से पढ़ लेना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बने हैं पहले भी। प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन बन सकता है कि भाई बताओ, चार स्टेटमेंट दे दिए गए, बताओ इसमें से कौन सा क्राइटेरिया के बेसिस पर किसी पर्टिकुलर वेटलैंड को रामसर साइट बना सकते हैं। तो बस खाली थोड़ा बहुत जो सिर्फ हाईलाइटेड पोर्शन है, यानी कि चार चार वर्ड जो है हर एक सेंटेंस में, जितना कम रहेगा उतना सही रहेगा। तो यही चार चार पाँच पाँच वर्ड पढ़ सकते हो, काम हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन ये है कि रामसर साइट मान लो किसी को बना दिया गया, तो इससे इसका इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस ये है कि मान लो किसी को रामसर टैग मिल चुका है, तो इससे होगा ये कि बेसिकली यहाँ पर एक प्रोटेक्शन दी जाएगी, एक हाईली प्रोटेक्शन वहाँ पर एरिया प्रोवाइड करवाया जाएगा, कुछ गाइडलाइंस वगैरह लेकर आई जाएंगी और पूरी तरह से उस एरिया को बचाया जाएगा, ठीक है ना। तो वेटलैंड ही रामसर साइट बनता है, ये आपको क्लियर हो चुका है। वेटलैंड क्या है मैं आपको बता चुका हूँ, वेटलैंड के बारे में एक टॉपिक ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ। वेटलैंड्स यहाँ पर एक ऐसा एरिया देखने को मिलेगा जो कि पानी से कवर है, इसके काफ़ी सारे फायदे हैं। इंडिया के अंदर भी काफ़ी सारे वेटलैंड्स देखने को मिल जाते हैं। इंडिया के अंदर काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट वेटलैंड्स हैं, जैसे आप लोग देख पाओगे लोकटक लेक मणिपुर के अंदर है, then Sikkim की यहाँ पर आ जाती है कोचियोपालरी लेक। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स, झील वगैरह देखने को मिलती है। कश्मीर की डाल लेक आ जाती है, हिमाचल प्रदेश की खजीर जेल सॉरी खजियार लेक आ जाती है, नैनीताल लेक आ जाती है उत्तराखंड की, फिर उसके बाद में कोदाई कनल आ जाती है तमिलनाडु की। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स वगैरह आपको देखने को मिल जाती हैं, ठीक है ना।
जो कि इंडिया के अंदर में है। आगे आते हैं, यानी इंपॉर्टेंट वेटलैंड्स वगैरह आपको ये देखने को मिल जाते हैं। वेटलैंड की बात की जा रही है, वेटलैंड का इंपॉर्टेंस ये है ना कि टूरिज्म को प्रमोट करता है। आप देखो कश्मीर की डल लेक लोग घूमने जाते हैं खूब, है ना, तो यहाँ पर इस प्रकार से टूरिज्म वगैरह को भी प्रमोट करता है। काफ़ी सारे फायदे हैं वेटलैंड्स को। अब ये जो हमारे नदियाँ हैं, झील हैं, ये वेटलैंड्स है बेसिकली, इनको काफ़ी बड़ा खतरा भी है। खतरा किस चीज़ का है? बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हो रही हैं, मानव की कुछ ऐसी हरकतें की जा रही हैं जिससे हमारा एनवायरनमेंट पूरी तरह से डैमेज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, पोल्यूशन हो रहा है, इसकी वजह से यहाँ पर एरियाज बर्बाद हो रहे हैं, शहरीकरण बढ़ रहा है, यानी कि जो लोग हैं वो शहर की तरफ ज़्यादा बढ़ रहे हैं, डेवलपमेंट हो रहा है, ये एरियाज़ को यहाँ पे ख़त्म किया जा रहा है और एक तरीके से यहाँ पे घर बनाए जा रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। क्लाइमेट चेंज अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्लाइमेट चेंज के पीछे का भी कारण बहुत बड़ा कारण है मनुष्य खुद, क्योंकि पोल्यूशन इतना कर दिया, गर्मी इतनी बढ़ गई जिसकी वजह से वेटलैंड सूख रहे हैं, एक जगह कहीं पर सूख रहे हैं, कहीं पर ये पूरी तरह से भर चुके हैं, बाढ़ आ चुकी है जहाँ पे और बर्बादी हो चुकी है, ठीक है ना। तो इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर नजर आती हैं वेटलैंड को लेकर। तो वो वेटलैंड का टॉपिक कवर कर चुका हूँ, तो इस वजह से मैंने थोड़ा टाइम वेस्ट नहीं किया है। जो इंपॉर्टेंट बात थी, जो यूनिक सी बात थी, वो आपके साथ में कवर की गई है। नाउ आखिरी आर्टिकल और एक one of the most important article. तो आज का डिस्कशन कितना इंपॉर्टेंट था आप लोगों ने देखा होगा, ऐसे ही डेली बेसिस पर ये डिस्कशन चलता रहता है। तो यहाँ पे एक आर्टिकल आता है स्वदेश दर्शन स्कीम के बारे में। तो इस आर्टिकल को भी इंडियन एक्सप्रेस ने कवर किया है, तो ये आर्टिकल भी इंडियन एक्सप्रेस का है। Now finally आज का ये जो वीडियो था ये डेली करंट अफेयर का ना होके आज का इंडियन एक्सप्रेस एनालिसिस था। ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल। टूरिज्म मिनिस्ट्री ने क्या किया है, स्वदेश दर्शन स्कीम को रिवैम्प कर दिया है, वापस से नया कर दिया है। तो यहाँ पे क्या है समझेंगे। देखो इस स्कीम का नाम क्या है, स्वदेश दर्शन स्कीम। हमारे कंट्री में ये टूरिज्म को प्रमोट करने के बारे में चर्चा करेगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने इस स्कीम को स्टार्ट किया। स्वदेश दर्शन स्कीम पुरानी है, इसको यहाँ पे नया कर दिया है और नाम दिया है स्वदेश दर्शन 2.0। इसका एम यह है कि भारत के अंदर हम लोग क्या कर सकें, हम लोग यहाँ पे टूरिज्म को प्रमोट कर सकें। तो टूरिज्म बेसिकली एक मेजर फोकस होने वाला है। जैसे यह हमारी पुरानी वाली जो स्वदेश दर्शन स्कीम है, इसको लॉन्च किया गया था 2014-15 में। अभी इसका 2.0 वाला जो वर्जन है वो अभी दोबारा से लेकर आया गया है। इसमें क्या होता है, एक जगह पर जैसे अलग अलग सर्किट्स बनाए जाते हैं, जैसे कि रामायण सर्किट हो गया, यानी रामायण राम जी से संबंधित सारी जगह हो गई, ठीक है ना। कृष्णा सर्किट हो गया, कृष्ण जी से सारी जगह संबंधित हो गई, वहाँ पे एक तरीके से टूरिज्म प्रमोट किया जाएगा, ठीक है ना। कोई यहाँ पर बुद्धा सर्किट हो गया, बुद्ध सर्किट हो गया, बुद्धा जी से संबंधित सारी चीज़ें हो जाएंगी, वहाँ पे टूरिज्म प्रमोट किया जाएगा। मतलब अलग अलग सर्किट्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये जो स्वदेश दर्शन स्कीम है इसमें क्या है, इसमें टूरिज्म को प्रमोट किया जा रहा है। 100% सेंट्रली फंडेड स्कीम है। केंद्र सरकार अपना बहुत बड़ा रोल दिखा रही है और केंद्र सरकार के साथ साथ हमारी राज्य सरकार का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। नाउ इस स्कीम का इंपॉर्टेंस क्या है, देखो इंपॉर्टेंस यह है, स्वदेश दर्शन स्कीम के साथ साथ हमारे पास में एक प्रसाद स्कीम भी है, ध्यान रखना। प्रसाद की फुल फॉर्म क्या है, pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive. तो ये दोनों की दोनों स्कीम्स जो है ना, ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म को प्रमोट करने का, सॉरी टूरिज्म को कंट्री में प्रमोट करने का काम करती हैं। इन दोनों स्कीम के तहत क्या होगा, राज्य सरकार को पैसा दिया जाएगा, यूनियन टेरिटरीज को पैसा दिया जाएगा ताकि वो अपने एरिया में टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाएं। लोग घूमने जाएंगे तो उन्हें एक अच्छा सा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, ठीक है ना। अगर वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं होगा तो लोग घूमने जाएंगे नहीं।
लोग घूमने जाएंगे नहीं, वहाँ की इकोनॉमी डेवलप होगी नहीं। अब इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह अच्छा होगा, अच्छा डेवलपमेंट होगा उस एरिया में, उस डेवलपमेंट के लिए पैसा खर्चा जाएगा इस स्कीम में से, ठीक है ना। अब यहाँ पे जब पैसा खर्चा जाएगा, डेवलपमेंट वगैरह वहाँ पे बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो सारी बात यह है, लोग जाएंगे भी, घूम कर भी आएंगे, पैसा भी खर्चेंगे। अब वहाँ पे घूमने जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है पैसा तो खर्चेंगे ना, तो पैसा खर्चेंगे तो वहाँ के डेवलपमेंट के अंदर एक बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट होने वाला है। तो इस पर्टिकुलर स्वदेश दर्शन स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो सिंपल सी बात है, टूरिज्म को प्रमोट करना, ठीक है, टूरिस्ट के लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेस को बनाना, हर जगह पर आपको ये टूरिज्म वर्ड देखने को मिलेगा। तीसरा, इंडिया का जो कल्चर है उसको प्रमोट करना, इंडिया के कल्चर को लोग देखने आए वहाँ पे उसको एक तरीके से अट्रैक्टिव प्लेस बनाना, ये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। हमारी लोकल कम्युनिटीज़ के बारे में अवेयरनेस फैलाना, लोग जानेंगे हमारे बारे में, हमारे कल्चर के बारे में, ठीक है ना। एक दूसरे के एरिया में जब जाएंगे तो वहाँ पे के कल्चर के बारे में समझेंगे, तो ये सब कुछ आपको देखने को मिलता है। और वो एरिया भी डेवलप होता हुआ चले जाता है, उस एरिया के अंदर लोग घूमने जाते हैं तो वहाँ का भी डेवलपमेंट होता रहता है, लोग भी कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो इसके हर तरीके से फ़ायदे फ़ायदे आपको देखने को मिल जाते हैं स्वदेश दर्शन स्कीम के। तो इसी को यहाँ पे नया कर दिया गया और स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 लेकर आया गया। तो ये जो 2.0 है ना, इसका फोकस यह है कि हम लोग इंडिया को आत्मनिर्भर भारत बनाएं टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से। तो टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से इंडिया आत्मनिर्भर भारत बने, हम अपने कंट्री के अंदर पूरी तरह से टूरिज्म को इतना स्ट्रांग बना दें, इतना स्ट्रांग बना दें कि लोग यहाँ पे पूरे कंट्री में घूमें और जो है पूरे कंट्री का डेवलपमेंट हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। कुछ और मेजर थीम्स वगैरह भी यहाँ पे आइडेंटिफाई करी गई हैं टूरिज्म के लिए इस स्कीम के अंदर। तो स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर कुछ और थीम्स भी हैं टूरिज्म के लिए, जैसे culture and heritage, adventure tourism, eco tourism, wellness tourism, MICE tourism, rural tourism, ठीक है, गांव के अंदर भी हो गया, कल्चर के बेसिस पर, संस्कृति के बेसिस पर, एडवेंचर के बेसिस पर, एनवायरनमेंट के लिए, ओशन टूरिज्म। तो अलग-अलग टूरिज्म आपको देखने को मिलता है जो कि यहाँ पे अलग-अलग जगह पर घुमाएगा। आपको कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस घूमने हैं, टेम्पल वगैरह घूमना है तो कल्चर हेरिटेज वाला टूरिज्म है, ठीक है ना। गाँव वाले एरिया में आपको गाँव घूमना है तो यहाँ पे रूरल टूरिज्म है, बीच पर घूमना है तो बीच टूरिज्म है, ओशन में घूमना है तो क्रूज टूरिज्म है, जो क्रूज होता है, जहाज़ होता है, उसमें बैठा के घुमाया जाएगा। तो ये बेसिकली अलग-अलग थीम आपको यहाँ पर इस टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से देखने को मिल जाते हैं इस पर्टिकुलर स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर में। I hope आपको क्लैरिटी मिल चुकी होगी। तो ये क्या था डेटा, ये सब कुछ समझ में आ चुका होगा। वीडियो थोड़ा सा लेंथी है बट यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज है जो कि अभी तक कवर नहीं हुए हैं, लेकिन यहाँ पे डेली करंट अफेयर के वीडियो का यही एक इंपॉर्टेंट फायदा है। साथ ही साथ देखो, बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आ रही है, सर आपने जो यहाँ पे एमसीक्यू का सेशन स्टार्ट किया था वो सेशन वापस से चाहिए, तो परेशान मत हो। एमसीक्यू का सेशन का जो वीकली कंपाइलेशन होता है वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा पीडीएफ की फॉर्म में टेलीग्राम पर, तो उसके लिए बिल्कुल परेशान ना होना। जैसे कि यहाँ पर संडे आएगा तो संडे में आपको पूरे सप्ताह का मंडे से लेकर सैटरडे तक इसके बीच में जितने भी एमसीक्यूज बने होंगे वो सारे एमसीक्यूज कवर करवा के आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। ना इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।